स्वामिनायराण संप्रदायमा अनकूटनु अनोखु महत्वा छे तेमा एक खासकरीने कचमा अनकूट उत्सव दाम दुम थी उजब्वामा आवे छे त्यारे बूजना नूतन स्वामिनायराण मंदिरे अनकूटनी तैयारीने आखरी ओप अपाई रहे हो छे बूज स्वामिनायराण मंदिरना कोठारी स्वामि शास्त्री नारायन मूनी दास जीए कचुदैने विगतो अपता जणाव्यों हतु केचेला पंदर दिवस्ती बूजना स्वामिनायराण मंदिरे अनकूटनी तैयारीयों चाली रही शे शास्त्रोक्त द्रश्टी ये आनने चपन भोग धराववाम आवे शे बरन्तु बूज मा स्वामिनायराण मंदिरे अनकूटनी वदू भोग अनकूट मा धराववाम आवशे त्यारी अनकूट उत्सव अंगे विगतो अपता कोठारी स्वामि ये कईू हतु के 20-25 दिवस्तुदी बगडे नहीं तेवी मिठाई फरसान नी वानगियों अनकूट माटे तयार थाये शे अने शेला 15 दिवस्ती साधू संतो अने सेवाभावी हरी भगतो द्वारा जैमत उठाववा मावी रही शे जे मानकूटनी मुख्या वानकी एवा फफडिया 3000 किलो लोटना बनावाया शे आव प्रांत साटा गांठिया मोहन थाड लाडू सहित विविद फरसान ने फराड सहित ना वेंजनो बनावाया शे तो पडवाना दिवसे भगवानने भोग धराववा माटे 32 प्रकारना शाक अथाना दाडभात ना वेंजनो बनावा माव शे अने बेस्ता वर्षे बूजना स्वामी पूज मंदीर ना कोठारी स्वामी नारायन मुनी दास्चिये भाव भर्यू आमंत्रन पाठवी वहतों स्वामी नारायन मंदीर भूज द्वारा जे अनकोठ नो आयोजन करवा मा आवे छे एमा लगबग छेल्ला पंदर दिवस थी आवस्तुओनी बदी तैयारियो शरू थाई जाये छे अने ये बद्दी जवस्तुओ एवी रिते मनावामा आवे छे के दूद माथी अथवातो जे रिते न बगडे पंदर विस विस दिवस्तुदी न बगडे एनी वातने ध्यान मा राखिये अने आ सामगरियो बनावामा आवे छे अने शास्त्रणी अंदर वगवानने चप्पन भोगनो थाड कहलो छे तो एज रिते अनकोट नी पन लगभग चप्पन करताया वधारे आईटामू अनाज माथी बनावे छे अने एटली ने एटली आईटामू फडाड माथी बनावे छे अने 32 प्रकारना वेंजन एटले के साक कहले लाँचे तो वधारे एना करताया वधारे साक पन बनावे छे अथाना पन बनावे छे अने डाड भात के जे काई हो इ बद्धी ज वस्तुव तयार करवामा आवे छे पड़ इ वस्तु बद्धी है पडवाने दिवसे तयार करवामा आवे छे आजे मिश्टानों छे फर्षानों छे इ पुर्व तयारियों करवामा आवे छे